हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो CTET का एग्ज़ाम भी हो गया, रिजल्ट भी आ गया और कुछ लोगों ने अच्छे नंबरों से CTET का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर भी कर लिया। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो एक या दो नंबर से CTET के एग्ज़ाम में रह गए, वो क्लियर नहीं कर पाए। तो आज उन्हीं लोगों पर बात करेंगे कि उन्हें क्या करना है आगे, अब कैसे, क्या रणनीति होनी चाहिए अगले CTET को क्लियर करने की। तो जिन्होंने एग्ज़ाम को क्लियर कर लिया उनको बहुत बहुत बधाई, कॉन्ग्रेचुलेसन। अब जो फेल हो गए हैं तो उन्हें निराश होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब उन्हें ये देखना है कि कमी कहाँ पर रह गई जिसकी वजह से ये एग्ज़ाम जो है वो क्लियर नहीं हो पाया। अपनी कमज़ोरी को ढूंढना है कि किस जगह पर हम कमज़ोर पड़ गए कि एग्ज़ाम को पास नहीं कर पाए। तो चलिए कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो वो लोग हैं जो एक या दो नंबर से रह गए हैं। तो जो एक या दो नंबर से रह गए हैं उनको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। अगला CTET जल्दी ही होगा, या तो जुलाई में होगा या अगस्त में होगा। तो आप लोगों को अपनी तैयारी को रोकना नहीं है, कंटिन्यू अपनी पढ़ाई रखनी है। जहाँ पर भी कमी रह गई, जो भी विषय आपका कमज़ोर था उसको पहले पढ़ना है और उसी को समय अधिक देना है। इसके अलावा जो भी और भी सब्जेक्ट है उनको छोड़ना नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपने ये सोचा कि इसमें कम मार्क्स आए हैं तो इस वाले सब्जेक्ट को ही पढ़ेंगे और बाकी में आप ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना है। जिसमें कम नंबर आए हैं उसको अधिक समय देना है और जिसमें पर्याप्त नंबर आपने प्राप्त किए हैं उनको भी समय देना है। अब कुछ लोग ऐसे हैं जो पढ़ा हुआ भूल गए थे, एग्जाम हॉल में गए और वो पेपर देखकर घबरा गए, उन्होंने पेपर को सही से सॉल्व नहीं कर पाया। तो वो लोग भी बिल्कुल परेशान ना हो, अपने आत्मविश्वास को बनाए रखें और ये बिल्कुल अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि आप ये नहीं कर सकते। आप सबसे पहले ये अपने दिमाग में ठान लीजिए कि कोई भी एग्ज़ाम हो आप कर सकते हैं और अपने आत्मविश्वास को कायम रखना है। सबसे पहले तो यही बात ध्यान में रखनी है कि अपने आत्मविश्वास को डगमगाने नहीं देना है, अपना आत्मविश्वास जो है वो कायम रखना है। अब कुछ लोग ऐसे अब कुछ लोग ऐसे भी हैं जो प्रश्न पेपर देख कर भूल जाते हैं, तो उनको क्या करना है कि जो भी प्रश्न आप पढ़ते हैं, जहाँ से भी तैयारी शुरू करते हैं, तो एकदम पक्की कीजिए। ऐसा नहीं कि आपने थोड़ा सा पढ़ लिया और फिर उसको दोबारा कभी नहीं देखा। रिवीजन भी करना है, पहले पढ़ना है, उसके बाद दोबारा रिवीजन करना है, प्रैक्टिस भी करनी है, तब एग्जाम आपका अच्छे मार्क्स से क्लियर हो पाएगा। अब कुछ लोगों की प्रॉब्लम है कि तैयारी सही से नहीं हो पाई, तो तैयारी सही से नहीं हो पाई, ये आप लोगों को अपना टाइम टेबल बना के चलना है कि दिन में कितने घंटे पढ़ाई करनी है, उसको आपको फॉलो करना है। ये नहीं कि आपने एक दिन उसको फॉलो किया, दूसरे दिन छोड़ दिया कि नहीं कल करेंगे, ऐसा नहीं है। आपको कंटिन्यू उसको फॉलो करना है, एग्जाम कोई भी हो आप क्लियर कर लेंगे, बस आप अपने प्रति ईमानदार रहेंगे तो। और कुछ लोगों की ये भी प्रॉब्लम है कि तैयारी के लिए पर्याप्त समय नहीं मिल पाया, तो अब तैयारी के लिए आपको पर्याप्त समय मिल रहा है। चलिए आपका एग्ज़ाम नहीं हो पाया, लेकिन अब जो मौका आपको मिले उसको गंवाना नहीं है, क्योंकि जो एग्ज़ाम है जनवरी में हो चुका है, अब जो है या तो जुलाई में होगा या अगस्त में होगा, क्योंकि पिछला जो एग्ज़ाम था वो अगस्त में हुआ था 20 अगस्त को, उसके बाद उसके बाद हुआ जो अभी जनवरी में 21 जनवरी को। तो अब ये मान के चलिए कि जो अगला एग्ज़ाम है कि अगला जो एग्ज़ाम CTET का होगा वो या तो जुलाई लास्ट में होगा या अगस्त शुरुआत में एग्ज़ाम जो है वो हो जाएगा। तो आगे इसी पर चर्चा होने वाली है कि Next CTET का जो एग्ज़ाम है वो कब तक होगा। तो अभी बताया कि जैसे ये जनवरी में एग्ज़ाम हो चुका है तो अगला एग्ज़ाम जो है उसकी संभावना है जुलाई लास्ट में या अगस्त शुरुआत में। तो आप लोग मान के चलिए कि आपके पास कितना समय है। फरवरी को तो जोड़िए ही नहीं, क्योंकि फरवरी जो है वो आधी तो निकल ही चुकी है, अब थोड़ा समय और फरवरी में शेष है। तो मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई को बिल्कुल भी मत जोड़िए, क्योंकि जुलाई में पढ़ने का समय नहीं रहेगा। जुलाई में सिर्फ प्रैक्टिस करनी होगी, पढ़ने का समय जो है वो है मार्च, अप्रैल, मई, जून। कुल चार महीने हैं आप लोगों के पास। आप लोग अच्छे से, बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं और CTET में बहुत ही अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। बस आपको तैयारी जो है वो ईमानदारी से करनी है और अपना जो आत्मविश्वास है उसको बनाए रखना है कि आप ये कर सकते हैं। अब CTET की जो एग्ज़ाम की तैयारी है वो किस तरीके से करनी है, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो पिछले जो CTET हो चुके हैं तो उसमें मैंने पिछला जो अभी जनवरी में CTET हुआ है तो उसके लिए NCERT जो थी पेपर सेकंड के लिए एसएसटी की मैंने हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी पूरा कंप्लीट पढ़ाया था। मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं उसको ख़त्म करवा दूंगी, तो मैंने उसको कंप्लीट सिलेबस को कंप्लीट करवा दिया था। क्लास सिक्स की हिस्ट्री, क्लास सेवेंथ की हिस्ट्री, क्लास एट्थ की हिस्ट्री, उसके बाद क्लास सिक्स टू एट की जो ज्योग्राफी थी और क्लास सिक्स टू एट की जो पॉलिटी थी वो भी कंप्लीट करवा दी थी। साइंस के लिए भी मैंने कहा था, तो साइंस भी मैंने क्लास सिक्स टू एट NCERT का कंप्लीट करवा दिया था। तो नेक्स्ट जो CTET होगा उसमें भी मैं आप लोगों का पूरा साथ दूंगी और एक कोई नई सीरीज मैं लेकर आऊँगी, उसमें आप लोगों के लिए काफ़ी चीज़ें होंगी जो आपको हेल्प करेंगी CTET में, CTET एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। तो आप लोगों को क्या करना है कि बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बस साथ बने रहिएगा कंटिन्यू। मैं आप लोगों का एग्ज़ाम जो है बहुत अच्छे मार्क्स से क्लियर करवाने में हेल्प करूंगी, बिल्कुल भी बीच में नहीं छोड़ूंगी। मैंने पहले भी कहा था, प्रॉमिस किया था और मैंने उसको पूरा किया। मैंने कंप्लीट NCERT, उसके बाद प्रैक्टिस भी करवाई। जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हो चुके थे वो मैंने सारे SST के और साइंस के जितने भी ऑफलाइन पेपर हुए थे मैंने सारे प्रश्नों को हल करवाया था। तो इस बार भी मैं पूरा साथ दूंगी, आप लोग बस मेरे साथ बनी रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब जो भी NCERT से प्रश्न आते हैं वो एक भी आपके गलत नहीं होने दूंगी, क्योंकि मैं पूरा कंप्लीट सिलेबस करवाऊंगी NCERT का। उसके अलावा जो प्रीवियस ईयर के जो पेपर हो चुके हैं उनको भी एक एक करके सॉल्व करवाऊंगी। तो बस आप लोगों को मेरे साथ बने रहना है और बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। जिनका एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ है, आप लोगों के पास अभी समय है, आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जो नेक्स्ट CTET होने वाला है उसे किस तरह से क्लियर करना है इस रणनीति के साथ। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए और चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए।